Hello friends, welcome back to the channel. So guys, आज हम बात करने वाले हैं upcoming Mahindra XUV700 के बारे में। तो Mahindra XUV700 ने अपनी ऑफिशियल साइट पर कुछ वीडियोस अपलोड करी हैं, जिससे हमें उनके कुछ फीचर्स के बारे में पता चलता है, जिसको हम smart features भी कह सकते हैं। तो हम इनको डिस्कस करेंगे और बात करेंगे इसके एक्सटीरियर और इंटीरियर के बारे में। तो ज़्यादा देरी ना करते हुए let's start the video. तो पहले फीचर के बारे में भी अगर हम बात करें तो वो है स्मार्ट फिल्टर टेक्नोलॉजी। जैसे कि आप स्क्रीन पे भी देख रहे हैं कि 99% बैक्टीरिया एंड 95% वायरसेस ये किल करता है। वैसे तो ये फीचर काफ़ी गाड़ियों में आ रहा है, बट ये जो क्लेम कर रहे हैं ये शायद थोड़ा ज़्यादा ही है। तो let's see कैसा ये फीचर है। तो this is smart filter technology. So next feature की बात करें तो वो है अपना ड्राइवर डोजीनेस डिटेक्शन। अगर आप गाड़ी चला रहे हैं और उस टाइम पर अगर आपको नींद आती है, थकान महसूस करते हैं, तो ये आपको अलर्ट करेगा। XUV700 इस चीज़ को नोटिस करेगा और आपको वाइब्रेशन फील होगी। It may be in steering और may be in seat, but ये आपको अलर्ट करेगा किसी भी तरह से। अगले फीचर की बात करें तो वो है हमारा स्मार्ट डोर हैंडल्स, जो कि देखने में बहुत ही प्रीमियम लगते हैं। और सबसे मेन बात ये है, this is first in segment. तो हम अगले फीचर की बात करें तो जैसे आपकी गाड़ी फास्ट एंड फास्ट मूव करती है रोड पे, तो हमारी गाड़ी में बीप का साउंड आता है, एक अलर्ट देता है। बट इस गाड़ी में जो आपको टेक्नोलॉजी मिलेगी वो आपके किसी फैमिली मेम्बर की वॉइस में होगी। So this is called personalise safety alert. So इस कार में आपको सेगमेंट की सबसे बड़ी सनरूफ दिखने वाली है, जिसका नाम इन्होंने दिया है स्काई रूफ का, और इस चीज़ का इन्होंने ट्रेडमार्क भी लिया है। ये फीचर काफ़ी थॉटफुल फीचर है, जिसका नाम है ऑटो बूस्टर हेडलैम्प, जिसे हम automatic high beam headlamp assist भी कह सकते हैं। जैसे ही आपकी गाड़ी 80 किलोमीटर पर आवर की स्पीड को क्रॉस करती है, ये नोटिस करता है और आपकी गाड़ी की हेडलाइट हेडलाइट का थ्रो बढ़ा देता है फॉर योर एक्स्ट्रा सेफ्टी। तो चलते हैं जल्दी से गाड़ी के अंदर और देखते हैं गाड़ी में क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं। तो सबसे पहले अगर हम ध्यान से देखें तो हमें मिलता है यहाँ पे ड्यूल कलर का interior, black and white colour में, जो कि काफ़ी प्रीमियम लगता है देखने में। उसके बाद में जो हमें नज़र आता है वो है इलेक्ट्रॉनिक Parking ब्रेक। उसके बाद में हम देख रहे हैं यहाँ पे हमें मोड्स भी मिलते हैं ड्राइविंग के। थोड़ा सा और अगर हम आगे जाते हैं तो यहाँ पे हमें टच स्क्रीन मिलती है, जो कि काफ़ी अच्छी लगती है, काफ़ी बड़ी लगती है। जो इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो पूरा डिजिटल है, जो कि देखने में बहुत ज़्यादा प्रीमियम लगता है। थोड़ा सा हम और आगे बढ़ते हैं अगर, तो इसमें हमें सनरूफ जो दिखती है, जो कि हमने पहले ही बात करी है कि काफ़ी बड़ी मिलती है। और इसमें एक जो की फीचर है वो है कि ये अलेक्सा के थ्रू भी कंट्रोल हो सकती है। उसके बाद में जो इसका एक और की हाईलाइटेड फीचर है वो है इसका थ्री डी सराउंड साउंड, जो कि सोनी के होने वाले हैं। तो म्यूज़िक लवर के लवर के लिए बहुत अच्छी चीज़ है ये। ड्राइविंग मोड्स के बारे में बात करें तो हमें मिल जाते हैं यहाँ पे जिप, जैप, जूम, कस्टम, तो ये सारे हमारे पास मिलते हैं यहाँ पे ड्राइविंग मोड। उसके बाद में ये ओवरऑल गाड़ी अंदर से देखने में बहुत प्रीमियम दिखती है। थोड़ा सा हम अगर इसके गाड़ी के वापस बाहर आते हैं तो हमें जो इसके डी आर एल्स दिखते हैं वो काफ़ी प्रीमियम दिखते हैं। बहुत बड़े डी आर एल्स इसमें लगाए गए हैं। तो अब हम बात करेंगे कुछ लीक्ड पिक्चर के बारे में, जो कि शायद प्रोडक्शन हाउस से ही लीक हुई हैं।
तो इनके बारे में बात करते हैं जिससे हमें गाड़ी का ओवरऑल लुक के बारे में पता चलता है, जो कि गाड़ी देखने में काफ़ी ज़्यादा हैवी लग रही है यहाँ पर। और अगर डीआरएल्स की बात करें तो ये भी काफ़ी बड़े लग रहे हैं। तो हमें यहाँ से साफ-साफ दिखता है कि लाइट्स में बहुत सारा काम किया गया है। थोड़ा नीचे आते हैं तो हमें यहाँ पे दिखता है कि अलॉय व्हील्स हैं। इसके अलॉय व्हील्स थोड़े से एम जी हेक्टर से थोड़ा सा मैच कर रहे हैं। 18 इंच के अलॉय व्हील्स होंगे जो कि मशीन कट ड्यूल कलर में होंगे, जो कि देखने में काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। थोड़ा सा हम पीछे जाते हैं तो जैसे कि हमने डोर हैंडल्स के बारे में बात करें वो हम प्रॉपर देख सकते हैं। और थोड़ा सा पीछे जाते हैं तो जैसे कि हम देख रहे हैं इसमें तीन विंडो दिख रही हैं क्योंकि ये 7seater वर्जन है। और अगर हम इसके बैक साइड में आते हैं तो बैक साइड में हमें काफ़ी बड़ी इसकी एलईडी टेल लैंप्स दिखती है, जो कि देखने में काफ़ी प्रीमियम भी लगती है। ऊपर शार्क फिन एंटीना भी हमें दिख रहा है। नीचे की तरफ आते हैं तो स्किड प्लेट हमें दिखती है। ओवरऑल गाड़ी काफ़ी हैवी लग रही है देखने में। अब देखते हैं कि जब गाड़ी ऑन रोड पर आती है, जब शोरूम पे आती है तो वो कैसी लगती है। जब उनको गाड़ी को हम नज़रों से खुद से देखेंगे तो हो सकता है कुछ और फील आए, बट I am sure ये गाड़ी भी ठीक लगेगी। अगर ठीक नहीं भी लगती है तो धीरे-धीरे ये ठीक लगने लगेगी।
So this is the video for today. Hope आपको पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। और इसमें से कौन सा ऐसा फीचर है जो आपको पर्सनली अच्छा लगा, आपका फेवरेट है, वो आप हमें बता सकते हैं। और आप इस गाड़ी के बारे में क्या सोचते हैं वो हमें ज़रूर बताइएगा। तो मिलेंगे इसी तरह किसी नई वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Till then thank you so much guys, thank you.